Hello guys, welcome to science workshop, this is Kusum here. इस वीडियो में हम Transmission Electron Microscopy के बारे में पढ़ेंगे, जो कि electron microscopy का ही एक टाइप है और जिसको हम शॉर्ट में क्या बोल देते हैं, टैम बोल देते हैं। ठीक है, electron microscopy के मेनली दो टाइप होते हैं। एक तो हो गया टैम, जिसको अभी हम पढ़ेंगे Transmission Electron Microscopy, और दूसरा होता है सैम, जिसको हम बोलते हैं स्कैनिंग Electron Microscopy, जिसको हमने लास्ट वीडियो में कवर कर लिया है। और अगर किसी ने नहीं देखा है वो वीडियो तो आप जाके वो भी देख सकते हैं। अगर आपको इसके नोट्स चाहिए तो आप मुझे Telegram चैनल पे ज्वाइन कर सकते हैं। Science Workshop के नाम से जो है वो आपको Telegram चैनल मिल जाएगा और इसका जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आप चाहो तो मुझे Twitter पे भी फॉलो कर सकते हो और ये प्रोफाइल है, इसका जो लिंक है वो भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ में, और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब भी कर लेना और बेल आइकन को प्रेस करना भी मत भूलना ताकि नेक्स्ट वीडियो का अपडेट जो है वो आपको मिल सके। तो ये स्टार्ट करते हैं टैम के बारे में, यानी Transmission Electron Microscope के बारे में। ये देखो कुछ इस तरह का हमारा Transmission Electron Microscope दिखता है और ये काफ़ी लार्ज होता है और इसको यूज़ करने के लिए भी हमें एक स्पेशल ट्रेनिंग की ज़रूरत होती है। लाइक यूज़ करने में इजी नहीं है तो उस एक स्पेशल ट्रेनिंग चाहिए होती है इसको प्रॉपरली यूज़ करने के लिए। और ये इसका जो मेन पार्ट होता है और ये यहाँ पे आप देख रहे हैं ये सिस्टम लगा हुआ है और इस सिस्टम के ऊपर जो है वो हमें इमेज मिलती है। ठीक है, तो आपने देख लिया टैम किस प्रकार का दिखता है। इसके लिए हम क्या करते हैं, हम सबसे पहले हमें एक सैम, जो सैंपल जिसको जो ऑब्जेक्ट है हमारे पास में उसको क्या करना होगा, उसको प्रिपेयर करना होगा। और प्रिपरेशन के लिए कुछ स्टेप्स होते हैं जो कि हम फॉलो करते हैं सैंपल को प्रिपेयर करने के लिए। सबसे पहले हम क्या करेंगे, टिश्यू सेक्शनिंग करेंगे। टिश्यू सेक्शनिंग मतलब हमारा जो ऑब्जेक्ट है उसको काफ़ी थिन लेयर्स में क्या कर लेंगे, सेक्शन कर लेंगे उसके, ताकि यहाँ पे हम जो इलेक्ट्रॉन बीम्स का यूज़ कर रहे हैं और वो इलेक्ट्रॉन बीम्स इस ऑब्जेक्ट से क्या हो सके, ट्रांसमिट हो सके। ठीक है, तो लगभग थिन होना चाहिए हमारा ऑब्जेक्ट, हंड्रेड एन एम से भी कम जो है वो थिन होना चाहिए। और ये जो टिश्यू सेक्शनिंग करते हैं हम, ये किससे करेंगे, एक डिवाइस होती है जिसको हम बोलते हैं अल्ट्रा माइक्रोटोम। ठीक है, ये डिवाइस यूज में ली जाती है टिश्यू सेक्शनिंग करने के लिए। देन हम क्या करेंगे, नेक्स्ट स्टेप है हमारा फिक्सेशन। ठीक है, और फिक्स करने के लिए हम कुछ केमिकल प्रोडक्ट्स का यूज़ करते हैं और एग्जाम्पल के लिए हम देख सकते हैं ग्लूटर एल्डिहाइड का हम यहाँ पे फिक्सेशन के लिए यूज़ कर सकते हैं।
देन नेक्स्ट स्टेप हमारा क्या होगा, रिंसिंग एंड स्टेनिंग। रिंसिंग का मतलब यहाँ पे हुआ कि हम उसको वॉश करते हैं और उसके बाद में हम उसको स्टेन करेंगे, और स्टेन करने के लिए हम हैवी मेटल्स मेटल कंपाउंड जो है उनका यूज़ करते हैं। अगर हैवी मेटल कंपाउंड के एग्जाम्पल लें तो आ जाता है ऑस्मियम, लेड, यूरेनियम। ये सब के सब किसके एग्जाम्पल है, हैवी मेटल कंपाउंड के एग्जाम्पल है, जिससे हम अपने सैंपल को स्टेन करते हैं। उसके बाद में हम नेक्स्ट स्टेप में डिहाइड्रेशन करेंगे, और डिहाइड्रेशन के करने के लिए हम क्या यूज़ करते हैं, एथेनॉल जो कि हाई कंसंट्रेशन वाला होगा उसका यूज़ करेंगे, ठीक है। अब डिहाइड्रेशन के बाद में हमारा सैंपल हो गया प्रिपेयर, और अब हम इसको सैंपल्स जो हमारा स्पेसिमेन स्टेज है वहाँ पे रख सकते हैं, यानी माइक्रोस्कोप के अंदर हम अपने सैंपल को अब रख सकते हैं। ये जो टैम है और सैम है, हम दोनों की ही बात कर रहे हैं, यानी इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप जो होता है उससे हम लाइव सेल्स को विजुअलाइज नहीं कर सकते गाइस, ठीक है। हम लाइव सेल्स को इस माइक्रोस्कोप से विजुअलाइज नहीं कर पाएंगे। यहाँ पे एक बेनिफिट ये है कि जो भी बायोलॉजिकल कंपोनेंट्स होते हैं और नॉन बायोलॉजिकल कंपोनेंट्स होते हैं, उन दोनों को ही इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप के अंदर हम विजुअलाइज कर सकते हैं, भले ही वो बायोलॉजिकल कंपोनेंट हो या फिर नॉन बायोलॉजिकल कंपोनेंट हो, दोनों को हम यहाँ पे विजुअलाइज कर सकते हैं। नॉन बायोलॉजिकल का मतलब जो कि मैन मेड हो सकता है, ठीक है, मैन मेड हो सकता है, तो वो नॉन बायोलॉजिकल के अंदर आ गया। देन हम यहाँ पे कुछ इसके applications देख लेते हैं कि टैम का हम यूज़ कहाँ पे करते हैं। देखो टैम जो है वो एक टोपोग्राफिकल, मॉर्फोलॉजिकल, कंपोजिशनल और क्रिस्टलाइन इंफॉर्मेशन देता है किसी भी ऑब्जेक्ट की। ओके, टोपोग्राफिकल का मतलब ये हुआ कि सरफेस की जो इमेज है, सरफेस की जो स्ट्रक्चर है किसी भी ऑब्जेक्ट की, वो हमें मिल जाएगी। और कंपोजिशन का मतलब वो जो ऑब्जेक्ट है वो किस चीज़ का बना हुआ है, और इसके अलावा जो क्रिस्टलाइन इंफॉर्मेशन जो है वो हमें टैम से मिल जाती है, ठीक है। टैम का यूज़ और कहाँ पे किया जाता है, जो सैंपल है उसके मॉलिक्यूलर लेवल पे हमें स्टडी करना है तो हम टैम का यूज़ करेंगे। स्ट्रक्चर को एनालिसिस करना है तो हम टैम का यूज़ करेंगे, और इसके अलावा टेक्सचर होता है उसको एनालिसिस करने के लिए भी हम टैम का यूज़ करते हैं। इसके साथ ही साथ जो कैंसर रिसर्च है वहाँ भी टैम का यानी Transmission Electron Microscope का यूज़ किया जाता है। और कैंसर रिसर्च में जो ट्यूमर सेल्स होती हैं उन, उनकी स्टडी करने के लिए क्या करते हैं, ट्यूमर सेल की अल्ट्रा स्ट्रक्चर की जो है स्टडी करने के लिए हम टैम का यूज़ करते हैं वहाँ पे। तो ये डिफरेंट डिफरेंट एरियाज हैं जहाँ पे हम टैम का यूज़ करते हैं बायोलॉजिकल और नॉन बायोलॉजिकल दोनों टाइप के कंपोनेंट्स को विजुअलाइज करने के लिए।
देन हम देखते हैं कि टैम के एडवांटेज क्या हैं, कि भाई क्या फ़ायदे हैं इसकी। अगर हम माइक्रोस्कोप में टैम का यूज़ कर रहे हैं तो ये बहुत ज़्यादा पावरफुल और मैग्निफिकेशन और हाई रिजोल्यूशन वाली इमेज देगा और यानी बहुत बड़ा करके दिखा देगा और इसका जो क्लियरिटी है वो भी काफ़ी ज़्यादा होती है। जो टैम है वो इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कराता है एलिमेंट्स और कंपाउंड के स्ट्रक्चर्स की और जो इमेज मिलती है वो हमें हाई क्वालिटी वाली मिलती है और डिटेल्ड इमेज हमें टैम से मिलती है। तो ये कुछ इसके एडवांटेज थे। नेक्स्ट हम देखते हैं इसके कुछ डिसएडवांटेज के बारे में। टैम के क्या डिसएडवांटेज हो सकते हैं? देखो टैम जो है हमने देखा पिक्चर में यानी फ़ोटो में हमने देखा था कि ये बहुत लार्ज दिख रहा है हमें, ठीक है। तो ये लार्ज होता है और बहुत ज़्यादा महँगा होता है, यानी बहुत एक्सपेंसिव होता है। तो हर कोई इसको अफोर्ड नहीं कर पाएगा, यानी हर एक लेबोरेटरी में ये हमें देखने को नहीं मिलेगा। और ये काफ़ी लार्ज होता है और लेबोरियस सैंपल प्रिपरेशन, यानी कि जो हमें सैंपल प्रिपरेशन के लिए कितनी सारी स्टेप्स फॉलो करनी पड़ रही थी, ठीक है, तो वो काफ़ी डिफ़िकल्ट होता है। और इस सैंपल को प्रिपेयर करने के लिए और इस टैम का यूज़ करने के लिए, यानी इसको ऑपरेट करने के लिए और इसको एनालाइज करने के लिए हमें एक स्पेशल ट्रेनिंग की ज़रूरत होती है, ठीक है। यानी हर कोई इसको यूज़ नहीं कर पाएगा, अगर इसको कोई यूज़ कर रहा है तो वो उसको पक्का स्पेशल ट्रेनिंग दी गई होगी, उसके बारे में बताया गया होगा, ओके। इसके अलावा टैम को रिक्वायर होती है स्पेशल हाउसिंग और मेंटेनेंस, इसको प्रॉपर मेंटेन भी करना पड़ता है। और इससे जो हमें इमेज मिलेगी वो ब्लैक एंड वाइट में होगी, यानी कलर्ड इमेज हमें नहीं मिलेगी। और जो इमेज है वो टू डी होगी, यानी टू डायमेंशनल होगी। डी का मतलब यहाँ पे डायमेंशनल से लेते हैं हम। और कई जगह यहाँ पे मतलब थ्री डी इमेज भी देखने को मिलता है, लेकिन यहाँ पे जो है वो टू डी इमेज देखने को मिलता है टैम के अंदर, Transmission Electron Microscopy के अंदर। और जैसे कि हम जानते हैं कि electron microscopy में हम किसी भी ऑब्जेक्ट को विजुअलाइज करने के लिए हम किसका यूज़ करते हैं, इलेक्ट्रॉन बीम्स का यूज़ करते हैं, ठीक है, इलेक्ट्रॉन बीम्स का यूज़ करते हैं। और ये इलेक्ट्रॉन बीम्स को प्रोड्यूस करने के लिए टैम के अंदर क्या लगा होता है, इलेक्ट्रॉन गन लगा होता है, इलेक्ट्रॉन गन लगा हुआ होता है, जिससे क्या होगा, इलेक्ट्रॉन बीम्स प्रोड्यूस होंगी। और इलेक्ट्रॉन बीम्स अगर लाइट के कंपैरिजन में देखें कि किसी भी ऑब्जेक्ट को लाइट माइक्रोस्कोप में देखते हैं तो उसके कंपैरिजन में इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप में हाई रिजोल्यूशन मिलता है, हाई मैग्निफिकेशन पावर मिलता है, ठीक है। क्योंकि जो इलेक्ट्रॉन बीम्स होती है ना, उनकी जो वेवलेंथ होती है, उनकी जो वेवलेंथ होगी वो क्या होगी, वो कम होती है, और वेवलेंथ कम होने की वजह से रिजोल्यूशन ज़्यादा होगा।
देन हम ये देख लेते हैं कि जो हमारा टैम है यानी Transmission Electron Microscope है, उसमें कौन कौन से कंपोनेंट्स होते हैं। लाइक like, एक तो हमारे पास में होगा इलेक्ट्रिक जो इलेक्ट्रॉन गन है जिससे इलेक्ट्रॉन बीम प्रोड्यूस करी जाएगी, ठीक है। ये यहाँ पे टॉप में होता है जो कि टंगस्टन वायर यूज़ करते हैं हम यहाँ पे, जो कि जहाँ से इलेक्ट्रॉन बीम्स प्रोड्यूस होंगी, ठीक है। इसके अलावा एक कंडेंसर अपर्चर यहाँ पे लगा हुआ होता है, ये यहाँ आप देख सकते हो, ठीक है। ये कंडेंसर लेंस के अंदर कंडेंसर अपर्चर होता है और यहाँ जो है वो एक ऑब्जेक्टिव अपर्चर लगा हुआ है, ऑब्जेक्टिव लेंस के अंदर ऑब्जेक्टिव अपर्चर होता है। यहाँ पे हम अपने सैंपल को क्या कर रहे हैं, पोर्ट कर रहे हैं, यानी जो स्पेसिमेन है उसको यहाँ पे रखेंगे और यहाँ एक जो इंटरमीडिएट अपर्चर होता है जो कि इंटरमीडिएट लेंस में लगा हुआ होता है, और ये जो नीचे है ये यहाँ पे फ्लोरोसेंट स्क्रीन होती है जहाँ पे हमें इमेज देखने को मिलती है। यहाँ पे जो इमेज आएगी स्क्रीन के ऊपर ये सिस्टम से कनेक्ट होता है और वहाँ डायरेक्ट हमें सिस्टम पे ही इमेज देखने को मिल जाएगी। और जो इमेज होगी वो कैसी होगी, टू डी होगी और ब्लैक एंड वाइट होगी। ब्लैक एंड वाइट इमेज जो है वो हमें देखने को मिलेगी टैम के अंदर, ठीक है। I hope समझ में आ गया होगा इतना। देन हम देखते हैं कि ये काम कैसे करता है, जो टैम है वो कैसे काम करता है। जो इलेक्ट्रॉन सोर्स है जो कि टंगस्टन का यहाँ पे हम यूज़ करते हैं, टंगस्टन वायर का, तो यहाँ से हम देखते हैं कि इलेक्ट्रॉन्स, इलेक्ट्रॉन बीम जो है वो प्रोड्यूस होती है और जो इलेक्ट्रॉन बीम है वो कंडेंसर लेंस, यहाँ पे ये देखो कंडेंसर लेंस लगा हुआ होता है, यहाँ से होते हुए ये कंडेंसर अपर्चर तक आती है, ठीक है। अब कंडेंसर अपर्चर से होते हुए ये हमारे सैंपल पे आएगी, यहाँ पे हमारा सैंपल है और ये हमारे सैंपल से आएगी। जब ये सैंपल के इलेक्-, के ऊपर इलेक्ट्रॉन बीम्स पड़ेंगी तब सैंपल के जो एटॉम्स हैं, ठीक है, सैंपल में मॉलिक्यूल्स होते हैं श्योरली, ठीक है, ये मॉलिक्यूल से होते हुए जाएगी और सैंपल इसको क्या कर देगा, आगे ट्रांसमिट कर देगा, ठीक है। हम देख रहे थे कि जो हम थिन टिश्यू ले रहे थे, टिश्यू का सेक्शनिंग कर रहे थे सबसे पहले, वो इसीलिए कर रहे थे ताकि इलेक्ट्रॉन जो बीम है ये इसको ट्रांसमिट कर पाए, ओके, सैंपल को ट्रांसमिट कर पाए, इतना थिन हमें लेना है। तो यहाँ सैंपल से जो है इलेक्ट्रॉन बीम आगे इलेक्ट्रॉन्स को ट्रांसमिट कर देगी, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन आ जाएँगे मतलब। अब ये जो ट्रांसमिटेड इलेक्ट्रॉन है, यहाँ पे जो इलेक्ट्रॉन आए हैं वो कैसे हैं, ट्रांसमिटेड।
ट्रांसमिटेड जो इलेक्ट्रॉन है वो ऑब्जेक्टिव लेंस से होते हुए ऑब्जेक्टिव अपर्चर तक आएँगे और ऑब्जेक्टिव अपर्चर से होते हुए नीचे जो इंटरमीडिएट लेंस है, ये इंटरमीडिएट लेंस है यहाँ लगा हुआ है और ये जो अपर्चर है यहाँ से क्रॉस करते हुए इसको प्रोजेक्टिव लेंस से होते हुए और हमारी स्क्रीन पे आ जाते हैं, जो फ्लोरोसेंस स्क्रीन होती है वहाँ आ जाते हैं। और यहाँ जो फ्लोरोसेंस स्क्रीन है यहाँ पे हमें इमेज मिल जाती है जो कि ब्लैक एंड वाइट में होती है और टू डी में हमें इमेज यहाँ पे मिलती है। जो स्क्रीन पे इमेज आएगी, क्योंकि ये स्क्रीन जो है वो हमारे सिस्टम से अटैच है तो सिस्टम पे वो डायरेक्ट इमेज हमें देखने को मिल जाएगी। ठीक है, तो ये इसका पूरा प्रोसेस था। सो ये जो इमेज हमें मिल रही है ब्लैक एंड वाइट, ठीक है, ब्लैक एंड वाइट जो इमेज मिल रही है टू डी के अंदर, ये इमेज किस बेस पे बनती है वो हम देखते हैं कि जहाँ से इलेक्ट्रॉन सैंपल, ये मान लो हमारा सैंपल है और जहाँ से इलेक्ट्रॉन बीम आ रही है और आगे इलेक्ट्रॉन ज़्यादा स्कैटर होते हैं, स्कैटर मान लो यहाँ से ज़्यादा स्कैटर हो गए, ठीक है, यहाँ से ज़्यादा स्कैटर हो गए तो यहाँ पे तो क्या कैसी इमेज मिलेगी हमें, हमें डार्क इमेज मिलेगी। जहाँ ज़्यादा इलेक्ट्रॉन स्कैटर होते हैं वहाँ पे डार्क इमेज मिलेगी, और जहाँ पे कम स्कैटर हुए इलेक्ट्रॉन, यानी ये हल्के से स्कैटर हो रहे हैं, ठीक है, तो यहाँ कम स्कैटर हुए तो यहाँ पे एक ब्राइट इमेज हमें मिलती है। ओके, तो इस तरह से इसका कॉम्बिनेशन बनता है कि जहाँ इलेक्ट्रॉन जहाँ इलेक्ट्रॉन स्कैटर ज़्यादा होंगे वहाँ पे डार्क इमेज मिलेगी, जहाँ इलेक्ट्रॉन जहाँ इलेक्ट्रॉन कम स्कैटर होंगे वहाँ पे एक ब्राइट इमेज मिलेगी। तो इस तरह से हमें एक final 2D image screen पे देखने को मिल जाती है। अभी हम देखेंगे कि हमें कैसी इमेज दिखती है टैम के अंदर जब इमेज देखते हैं हम। अब यहाँ देख सकते हैं टू डी इमेज कुछ इस तरह की दिखती है टैम के अंदर, यानी ट्रांस Transmission Electron Microscope के अंदर कुछ इस तरह की इमेज हमें देखने को मिलती है। तो I hope अभी समझ में पूरा आ गया होगा। ये सेम नोट्स मैंने बना रखे हैं, principal क्या होता है इसका, कैसे ये वर्क करता है, ठीक है। तो ये एक बार हम देख लेते हैं कि क्या-क्या इसमें हमने देखा है, अभी पीछे समझा है। ये जो थ्योरी है इसको भी हम रीड आउट कर लेते हैं। सो टैम जो है वो एक कॉम्प्लेक्स एंड सोफिस्टिकेटेड है, लेकिन इसका जो बेसिक principal है तो ये काफ़ी अंडरस्टूड करने वाला है। लाइक हमें ये जानना होगा कि ये कैसे काम करता है। लाइक हमारे पास में एक टंगस्टन फिलामेंट है जिससे क्या होगा, इलेक्ट्रॉन प्रोड्यूस होंगे, यानी ये एक इलेक्ट्रॉन गन है जिस जो कि टंगस्टन फिलामेंट की बनी हुई है और जिससे इलेक्ट्रॉन बीम प्रोड्यूस होती है, जो कि स्पेसिमेन के ऊपर फोकस होती है किसके द्वारा, कंडेंसर लेंस के द्वारा। हमने देखा था पहले इलेक्ट्रॉन बीम आएगी, फिर वो कंडेंसर लेंस से गुजरेगी, फिर हमारे स्पेसिमेन तक आती है, ठीक है। Then यहाँ पे जो इलेक्ट्रॉन जो है वो ग्लास लेंस को पास नहीं कर पाते, इसलिए हम किसका यूज़ करते हैं, हम मैग्नेटिक लेंस का यहाँ पे यूज़ करते हैं ताकि इलेक्ट्रॉन बीम जो है वो उससे पास हो सके। तो जो कॉलम है उसके अंदर हमें जो कॉलम है उसके अंदर लेंसेज और स्पेसिमन लगे हुए होते हैं और उसके अंदर हाई वैक्यूम को हमें मेंटेन करना होता है ताकि वो एयर के कांटेक्ट में वो एनवायरनमेंट ना आए, और अगर वो एयर के कांटेक्ट में कांटेक्ट में आ जाता है तो क्या होगा कि जो हमारी इमेज है वो हमें क्लियर इमेज नहीं मिल पाएगी। तो इस वजह से यहाँ पे क्या है कि जो इलेक्ट्रॉन है वो अगर एयर के साथ में, एयर मॉलिक्यूल्स के साथ में कॉलिजन कर लेते हैं तो वो डिफ्लेक्टेड हो जाएँगे, ठीक है। तो इस वजह से हम जो कॉलम है उसके अंदर हाई वैक्यूम को मेंटेन करके रखते हैं। देन जो स्पेसिमेन है उसके अंदर से स्कैटर होते हैं इलेक्ट्रॉन जब वो पास होंगे तब, तो जो मैग्नेटिक लेंस है उसको वो फोकस करता है और फॉर्म करता है एक लार्ज इमेज को, एक विजिबल इमेज जिसको हम फ्लोरोसेंट स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। और जो डेंसर रीजन होगा वहाँ से स्पेसिमेन ज़्यादा स्कैट स्पेसिमेन जो है वो इलेक्ट्रॉन को ज़्यादा स्कैटर करेगा और वहाँ से हमें डार्क इमेज देखने को मिलेगी। और इलेक्ट्रॉन ट्रांसपेरेंट रीजन जो है वो ब्राइटर होगा, यानी जहाँ से इलेक्ट्रॉन कम स्कैटर हुए हैं वहाँ पे हमें ब्राइट इमेज देखने को मिलेगी। इस तरह से जो है जो इमेज बन के आती है वो कैप्चर हो जाती है, परमानेंट रिकॉर्ड में हमारे आ जाती है सिस्टम के ऊपर। तो ये इसका मेन principal था कि ये किसके ऊपर काम करता है, यानी कि इलेक्ट्रॉन जो है वो ट्रांसमिटेड होंगे और वो कितने इलेक्ट्रॉन स्कैटर हुए उसके बेस पे हमें ब्लैक एंड वाइट इमेज देखने को मिलेगी, ठीक है। सो I hope principle सबको समझ में आ गया होगा। अभी हम इसको थोड़ा सा डिटेल में देख लेते हैं कि ये थोड़ा सिंपल लैंग्वेज में मैंने यहाँ पे नोट डाउन किया है कि जो इलेक्ट्रॉन बीम्स आती हैं वो इलेक्ट्रॉन सोर्स से प्रोड्यूस होगी सबसे पहले, उसके बाद में इलेक्ट्रॉन बीम जो है वो कंडेंसर लेंस से होते हुए हमारे सैंपल के ऊपर में पड़ेगी और देन जो इलेक्ट्रॉन है वो ट्रांसमिटेड हो जाएँगे सैंपल से, और जो ट्रांसमिटेड इलेक्ट्रॉन है वो ऑब्जेक्टिव लेंस से होते हुए हमारे ऑब्जेक्टिव अपर्चर तक पहुँचते हैं, ठीक है। अब ऑब्जेक्टिव अपर्चर के थ्रू ये इलेक्ट्रॉन जो है वो इंटरमीडिएट लेंस से होते हुए स्क्रीन तक आते हैं, फ्लोरोसेंट स्क्रीन जो होती है उस तक आते हैं। और यहाँ पे जो इमेज डेवलप होती है वो इस बेस पे होती है कि कितने इलेक्ट्रॉन ट्रांसमिट हुए हैं, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉन के ट्रांसमिशन पे ये पूरी की पूरी जो प्रोसेस है वो टिकी हुई है। इमेज जो देखने को मिलती है वो हमें इलेक्ट्रॉन ट्रांसमिशन की वजह से ही देखने को मिलती है और इमेज हमें कंप्यूटर स्क्रीन पे दिख जाती है। यहाँ पे जहाँ से ज़्यादा इलेक्ट्रॉन क्या हो रहे हैं, स्कैटर हो रहे हैं, वहाँ से इमेज हमें कैसे मिलेगी, डार्क इमेज मिलती है। और the energy of the electron crossing from the electron beam nucleus in the molecule is not much lost, there is less scatter. यानी कि जो न्यूक्लियस की साइड से होके जो इलेक्ट्रॉन आते हैं वो अपने एनर्जी को ज़्यादा लॉस नहीं करते और इस वजह से वो कम स्कैटर होंगे, ठीक है। यानी मान लो कोई ये मॉलिक्यूल या एटॉम है तो ये यहाँ से जो इलेक्ट्रॉन आएँगे ये ज़्यादा एनर्जी को अपनी लॉस नहीं करेंगे, ये बहुत कम स्कैटर होंगे। और जो एटॉम के अंदर यानी हमारे मॉलिक्यूल हमारे स्पेसिमेन के अंदर ऑलरेडी इलेक्ट्रॉन एग्जिस्ट करते हैं, वहाँ उसके जस्ट पास से होके गुजरेंगे ना, वो बहुत ज़्यादा स्कैटर हो जाएँगे, ठीक है। तो यहाँ से इमेज हमें कैसे मिलेगी, ब्राइटर मिलेगी। तो जो लेस स्कैटर होते हैं वहाँ पे इमेज हमें कैसी मिलती है, डार्क इमेज मिलती है, इस पॉइंट में देख सकते हो। और जहाँ से इलेक्ट्रॉन लेस स्कैटर होते हैं वहाँ से इमेज हमें कैसी मिलती है, हमें एक ब्राइटर इमेज मिलती है। और इस तरह से ब्लैक एंड वाइट इमेज का एक कॉम्बिनेशन आता है और जो कि एक थ्री डी इमेज होती है, सॉरी टू डी इमेज हमें यहाँ पे देखने को मिलती है। ब्लैक एंड वाइट का कॉम्बिनेशन आएगा और टू डी इमेज जो है वो टैम के अंदर हमें देखने को मिलेगी, ठीक है। आई होप समझ में आ गया होगा ये पूरा जो प्रोसेस कैसे होता है, ये मैंने आपको बताया है। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ में, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो आप सब्सक्राइब भी कर सकते हैं और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलना ताकि नेक्स्ट वीडियो को जो है अपडेट आपको मिल जाए। और इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि जो tools and techniques in biology है, tools and techniques in biology, इसकी एक प्लेलिस्ट बना रखी है मैंने और वो प्लेलिस्ट में आपको काफ़ी सारे इसके वीडियोस मिल जाएंगे जिसके अंदर हमने लाइट माइक्रोस्कोप के सभी टाइप्स पढ़ लिए हैं और यहाँ आज electron microscopy के भी हमने दोनों टाइप पढ़ लिए हैं। अभी हमारा बचता है इसके अंदर एटॉम फोर्स microscopy, ठीक है, एटॉम फोर्स microscopy जिसको हम आने वाले वीडियोस में कवर कर लेंगे, ठीक है। उसके साथ ही साथ हमारा जो ये फर्स्ट यूनिट है tools and techniques in biology का वो कंप्लीट हो जाएगा। So thank you so much guys.